बच्चे को दस्त होने पर क्या खिलाना चाहिए? आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। वीडियो आपको पसंद आएगी, इन्फॉर्मेटिव लगेगी तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा। अगर बच्चे को दस्त आ रहा हो, लूज़ मोशन बहुत ज़्यादा हो रहा हो, तो उसमें सबसे पहली जो ध्यान देने वाली चीज़ होती है कि बच्चे को डिहाइड्रेशन से बचाया जाए, बच्चे को हाइड्रेट रखा जाए। उसके लिए आप बच्चे को ओआरएस का घोल दें, ये बहुत ज़रूरी है। आप बच्चे को हर एक से डेढ़ घंटे के या दो घंटे के गैप पे ओआरएस का घोल ज़रूर दें। इसके लिए आप अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं, क्योंकि ये ओआरएस का घोल बच्चे के शरीर में पानी की कमी और मिनरल की कमी को पूरा करेगा और ये आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगा। बच्चे को दस्त आने पर आप अगली चीज़ दे सकती हैं चावल का पानी, क्योंकि चावल का पानी बहुत ही हल्का होता है, आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है और बच्चे के शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है। इसलिए आप चावल का पानी बच्चे को ज़रूर दें। वहीं अगला आप बच्चे को केला खिला सकती हैं, क्योंकि केले में पोटेशियम पाया जाता है। बच्चे को केला देने से शरीर में पानी की कमी दूर करने में भी मदद मिलती है और केला देने से शरीर में जो न्यूट्रिशन की कमी होने लगती है दस्त में, वो भी पूरी होती है। अगली चीज़ आप बच्चे को दही खाने को दे सकती हैं। दही में कुछ ऐसे प्रोबायोटिक होते हैं जो डाइजेशन को सुधार करने में हेल्प करते हैं। तो अगर आप बच्चे को दही देंगे तो बच्चे का पेट उससे शांत होगा धीरे-धीरे और बच्चे का डाइजेशन जो गड़बड़ हो गया है वो सही हो जाएगा। और बच्चे को आप उबली हुई सब्जियां दे सकती हैं, जो आसानी से पच जाएं, ऐसी सब्जियां आप दे सकती हैं। और दस्त के दौरान आप ये कोशिश करें कि बच्चे को फ्रूट्स आप दें, लेकिन बहुत ज़्यादा जूस ना दें, क्योंकि उसमें फ्रुक्टोज़ होता है और कुछ बच्चों को सूट नहीं करता है, तो लूज़ मोशन में और ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। उसकी जगह पे आप बच्चे को फ्रूट्स दे सकती हैं। और बात आती है दूध की, तो कई बार कुछ बच्चों को लैक्टोज़ इंटॉलरेंस हो सकता है। अगर ऐसा है तो आप दूध देने से परहेज़ करें, और अगर ऐसा नहीं है तो आप कम मात्रा में बच्चे को दूध दे सकती हैं। किन चीज़ों से बचना है, कौन सी चीज़ें बच्चे को नहीं देनी है, तो बच्चे को बहुत ज़्यादा तली हुई या मसालेदार चीज़ें ऐसे खाने बच्चे को नहीं देना है। इससे बच्चे का दस्त और गड़बड़ हो सकता है, इससे बच्चे का पेट और ज़्यादा भी ख़राब हो सकता है। कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए? तो अगर दस्त लगातार आते जा रहा है, आप घरेलू उपाय कर रहे हैं उससे फ़ायदा नहीं हो रहा, तो आप डॉक्टर के पास जाएं। या एकदम पानी जैसा दस्त है, साथ में बच्चे को बहुत ज़्यादा पेट में दर्द भी हो रहा है, ऐसी कंडीशन में आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। और कई बार बच्चे को loose motion होते हैं, उसके साथ साथ फीवर भी होने लगता है, उल्टी भी होने लगती है, तो अगर ऐसा है तब भी आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसको जल्दी से लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।